नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि रात को सोते समय अगर आप लसुन खाते हैं तो आपको आपकी बॉड़ी में क्या क्या फरक नजर आ सकते हैं दोस्तों वैसे तो इंडियन कीचेन में लसुन मिलना बहुत आमसी बात है और दोस्तों लसुन का प्रयोग लगबग दुनिया के हर घर में किया जाता है इसके प्रयोग की बात करें तो हर जगह खाना खाने के मसाले के रूप में भी इसका उप्योग किया जाता है दोस्तों लसुन का सेवन करने से बहुत सारे बीमारिया सरी से गायब भी हो जाती है। दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि रात को सोते समय लसुन खाने से क्या क्या होता है। तो आईए दोस्तो जानते हैं इसके बारे में। दोस्तों ये तो आप सब भी जानते होंगे कि लसुन एक बहुत ही गुणकारी आउशदी है क्योंकि लसुन में विटामिन A, B कॉंपलेक्स, विटामिन C, भरपूर मात्रा में पाया जाता है और इसके अलावा लसुन में और भी बहुत सारे मिल्रस पाया जाता है दोस्तों लसुन के नियमित 7 से शरी के तीन दोश जैसे वात, पीत और कफ संतुलित रहते हैं और सरीर में आने वाले रोगों से भी मजबूती बनी रहते हैं यानि कि दोस्तों आपके सरीर का इम्यून सिस्टम बहुत ही स्ट्रॉंग रहता है अगर आप रात में सोने से पहले लसुन का प्रयूक करते हैं तो दोस्तों लसुन आपकी बॉडी की यूटिलिटी को बढ़ाता है और आपकी रोग प्रती रोधक्षमता भी बढ़ाता है दोस्तों लसुन बहुत ही उत्तम और साइन भी है क्योंकि लसुन में ऐसे तत्वा पाये जाते हैं जैसे ये पेट में होने वाले कैंसर से बचाता है तो आईए दोस्तो अब हम बात करते हैं कि रात को सोते समय लसुन खाने से आपको क्या-क्या फाइदे हो सकते हैं दोस्तो अगर आपको ठंड लग गई हो तो आप रात को सोने से पहले सिर्फ दो लसुन खा कर सो जाएए इससे आपकी ठंड में तुरंत रहत मिल जाएगी जी हाँ दोस्तों दरसल लसुन सरीर में शित प्रदान वायू का दमन करता है और जरूरी उश्मा पैदा करता है यानि कि ये सरीर में करमी पैदा करता है क्योंकि दोस्तों लसुन की जो तासिर होती है वो गरम होती है जिस का कारण ठंड से ग्रशित व्यक्ति को आरा मिलता है और शर्दी का प्रकोग भी कम होता है दोस्तों लसुन के रसका सेवन करने से आपके ब्लड वे कॉलेस्ट्रॉल के लेवल को बढ़ने से रूपता है और दोस्तों अगर आप रात को सोती समय लसुन का प्रयोग करते हैं तो आपके शर्य में जमा कॉलेस्ट्रॉल भी खतम होने लगता है जिसके कारण इसके व्यद्यता और भी बढ़ जाते हैं दोस्तों लसुन के नियम सेवन से खुन की सफाई होती है और यह तोच्छा पर होने वाले संक्रमन यानि की इंफेक्शन को भी खतम करता है दोस्तों अ करना चाहिए क्योंकि लसुन हमारे ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रगता है जिसकारण से उसे रदय रोगों के लिए उत्तम माना जाता है तो दोस्तों अब आप चान ही गए होंगे कि लसुन की छोटी से छोटी दो कलिया आपके जीवन को कैसे अच्छा बना सकती है और आपके शरी को कैसे निरोगी बना सकती है तो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिलकुल ना भोलें